नमस्कार दोस्तों, Suruchi a1 kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे वडा पाव। वडा पाव महाराष्ट्र की streetfood recipe है, तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। वडा पाव बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक किलो आलू को उबालकर उसके छिलके निकालकर बारीक पीसेस में कट कर लिया है। सबसे पहले वड़ा बनाने के लिए हम आलू मसाला को बना लेते हैं। आप इसे आलू की सब्जी बोल सकते हो। यहाँ पे मैंने छः चम्मच तेल को गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल को गर्म होने दीजिए। यहाँ पे तेल गर्म हो चुका है। इसमें डाल देते हैं आधा चम्मच राई, आधा चम्मच जीरा, हींग डाल देंगे थोड़ा सा। यहाँ पे मैंने लहसुन को क्रश करके लिया है, वो डाल देते हैं दो चम्मच। कड़ी पत्ता डाल देंगे। इसे मिक्स करके लेते हैं एक बार। सात आठ हरी मिर्च को क्रश कर लिया है, वो डाल देते हैं। अगर आपको तीखा करना हो तो आप और थोड़ी हरी मिर्च ऐड कर दीजिए। अदरक को मैंने कद्दूकस कर लिया है, वो डाल देते हैं एक चम्मच। इसे थोड़ा सा भून लेते हैं। हल्दी पाउडर डाल देंगे चौथे एक चम्मच। इसे मिक्स करके लेंगे। अभी इसमें नमक डाल देंगे एक चम्मच। आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड कर दीजिए। सभी चीज़ें डालने के बाद मैंने आधा मिनट इसे भून लिया है। अभी हम इसमें ऐड कर देंगे आलू। आलू को मिक्स कर लेते हैं। गैस की फ्लेम मीडियम में और लगातार चम्मच चलाते हुए हम इसे अच्छे से पका के लेंगे। इसे पकाने के लिए हमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। आप इस सब्जी में आमचूर पाउडर भी डाल सकते हो अगर आपको पसंद हो तो। इसे अच्छे से पका के लीजिए। यहाँ पे यह अच्छी तरह से पक चुकी है। अभी हम इसमें ऐड कर देंगे हरा धनिया। इसे भी मिक्स करके लेते हैं। सब्जी अच्छे से पक चुकी है। अभी हम मैशर से इसे मैश करके लेंगे ताकि हमारी सारी सब्जी एक जैसी हो जाए और हमारे वड़े बहुत ही अच्छे बन जाए। इसे मैश करने के बाद हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। सब्जी को ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तब तक हम बेसन का घोल बनाएंगे। एक मिक्सिंग बाउल में डाल देंगे डेढ़ कटोरी बेसन। नमक डाल देंगे आधा चम्मच, आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड कर दीजिए। लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे आधा चम्मच, हल्दी पाउडर ऐड करेंगे चौथे एक चम्मच, एक पिंच बेकिंग सोडा। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अभी हम इसमें पानी ऐड कर कर इसका घोल बनाएंगे। हमें यहाँ पे ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है। हम यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा कर कर पानी ऐड करेंगे और इसका गाढ़ा घोल बनाएंगे। अगर आपको यहाँ पे बेकिंग सोडा नहीं डालना हो तो आप यहाँ पे चावल का आटा ऐड कर सकते हो, उससे भी हमारे वड़े बहुत ही अच्छे बनेंगे।
दो चम्मच चावल का आटा ऐड कर दीजिएगा। घोल में हमें गुठलियाँ नहीं बनने देनी है, इस वजह से हमें अच्छे से मिक्स करके लेना है। अभी यहाँ पे मेरा घोल बन चुका है और उसकी कंसिस्टेंसी इस तरह से होनी चाहिए। घोल बन चुका है और हमारी सब्जी भी अच्छे से ठंडी हो चुकी है। अभी हम तेल को गर्म होने के लिए रख देंगे। तेल गर्म हो रहा है तब तक हम वड़े बना लेते हैं। थोड़ी सी सब्जी हाथ पर लेकर उसे अच्छी तरह से प्रेस कर लेंगे इस तरह से। अभी हम दोनों हाथों से इसे अच्छे से गोल शेप देंगे। इस तरह से मैंने वड़े को बना लिया है। यह बहुत ही अच्छे से बना है। इसे प्लेट में रख देते हैं। इसी तरह से और एक वड़ा बना लेते हैं। यहाँ पे हमें जितने वड़ा बनाने हैं उतने बना के लीजिए और बाकी का जो मसाला है उसे एयर टाइट कंटेनर में भरकर फ्रिज में रखिए और बाद में भी आप वड़े बना सकते हो। इस तरह से मैंने आठ वड़े बना लिए हैं। बची सब्जी को मैं एयर टाइट कंटेनर में भर के इसके बाद में वड़े बनाऊंगी। अभी तेल भी गर्म हो चुका है, उसमें थोड़ा सा घोल डाल के देखते हैं कि तेल अच्छे से गर्म हो चुका है या नहीं। यह डालते ही ऊपर आ चुका है, यानी कि तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। वड़े को अभी घोल लगा लेते हैं। इसे अच्छी तरह से डिप कर लेना है और सभी साइड से घोल लगा लेना है। अभी हम इसे तेल में डाल देते हैं। वड़े को तेल में डालते समय आपको बहुत ही सावधानी से डालना है। आप इसे धीरे से डालिएगा और बहुत ऊपर से मत डालिएगा, वरना तेल के छींटे बाहर भी उड़ सकते हैं। मैंने कढ़ाई में दो वड़े डाल दिए हैं और गैस की फ्लेम मीडियम कर दी है। अभी हम चम्मच से इस तरह से ऊपर से भी तेल डालेंगे। अभी हम इसे थोड़ा सा पलट के लेंगे। डालते ही आपको पलटना नहीं है, वरना वो चिपकता है। वड़े को हमें मीडियम फ्लेम पे ब्राउन कलर आने तक तल के लेना है। अगर आप इसे हाई फ्लेम पे तल के लोगे तो यह बाहर से जल्दी से ब्राउन हो जाएंगे, लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएंगे। यह अच्छे से तल के निकले हैं। मैंने इन्हें प्लेट में निकाल के लिया है। इसी तरह से और एक बैच को तल के लेते हैं। आपको यह ध्यान रखना है कि घोल हमें ज़्यादा पतला नहीं करना है, गाढ़ा घोल बनाना है। बीच बीच में हम इसे अलट पलट के तल के लेंगे ताकि सभी जगह पे यह अच्छे से तल के निकले। यह अच्छे से ब्राउन हो चुके हैं, प्लेट में निकाल के लेते हैं। इसी तरह से बाकी बचे हुए वड़ों को तल के लेंगे। मैंने यहाँ पे सभी वड़ों को तल के लिया है। अभी हम वड़ा पाव को सर्व कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे पाव लिया है, उसे इस तरह से बीच में से कट कर लेंगे और इसे इस तरह से मैंने ओपन कर लिया है। अभी हम इसके ऊपर रख देंगे वड़ा। वड़ा को थोड़ा प्रेस कर लेंगे। तैयार है हमारा वड़ा पाव। आप इसे अलग-अलग चटनी के साथ सर्व कर सकते हो, जैसे कि लहसुन शेंगदाना चटनी, हरी चटनी, खट्टी मीठी इमली की चटनी, सिर्फ लहसुन की चटनी या फिर सिर्फ, अ, शेंगदाना चटनी या फिर केचप के साथ आप इसे परोस सकते हो। मैंने यहाँ पे इमली की चटनी और केचप लिया है और हरी मिर्च लेंगे, वो भी बहुत ही अच्छी लगती है। तैयार है हमारा वडा पाव। आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.